Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. ये देखें, हमें ये तीन सर्कल्स बनाने हैं। इसी की हेल्प से हमारी जो आज की ड्रेस है कान्हा जी की वो बनेगी। मैं दो नंबर के कान्हा को पहना रही हूँ, बट ये सेम ड्रेस एक नंबर के कान्हा को भी आ जाएगी। आप आसानी से बनाएं और पहनाएं। ये देखें, कुछ इस तरह से ये चोली आ रही है। आप पोंचो की तरह पहना सकते हैं, पूरा फैला के आप इस तरह से हल्का सा मोड़ेंगे तो ये जैसे चोली होती है फुल स्लीव की, कुछ उस तरह का हो जाएगा। ये ऐसे करके ये देखें कितनी सुंदर लग रही है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से बनाई है मैंने इसे, बनाया है मैंने इसे, और एकदम आसान तरीके से आपको बनाना बताया भी है। दो नंबर के कान्हा को भी पहना के दिखा रही हूँ, बट एक नंबर को भी आ जाएगी। तो आप भी इसे ईजिली बनाइए और पहनाइए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा के लिए। आप देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेती हूँ वीडियो और देख लेते हैं कैसे बनाया हमने इसे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर रेड कलर का ऊन लिया है, साथ में मैंने two point five M M में क्रोशिया हुक ली है। ये जो ऊन होता है ये बहुत पतला आता है, कढ़ाई करने के लिए आता है। मैं इसे डबल करके यूज़ करती हूँ तो ये हमारे नॉर्मल ऊन के जितना मोटा हो जाता है। तो सबसे पहले हम इस तरह से एक हाफ not लगाएंगे। ये देखिए, हमने एक लूप बना ली। अब इसमें अपने हुक को डालना है और हमें चेन बनानी है। ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पे दो, ये तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह चेन बनाई। एक चेन हमारे हुक में है। इसके बाद हम एक और दो, दो चेन छोड़ेंगे और जो तीसरी है हम इस तरह से करेंगे, तीसरी चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाला और डबल क्रोशिया बना ली। फिर ऐसे करेंगे, अगली चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाला और डबल क्रोशिया बना दी। फिर अगली चेन में हमें दो बार बनाना है डबल क्रोशिया। ये देखें, ये एक डबल क्रोशिया और ये दूसरी। ऐसे ही हमें यहाँ सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे हमारी रो जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने एक और दो, दो चेन बनाई। ये जो छोटा वाला ऊन है इसे हम ऐसे पकड़ लेते हैं तो ये बुनाई करते वक्त इसी में हाइड हो जाएगा, नहीं तो बाहर निकला रहता है, अच्छा नहीं लगता है। और पास से कट कर देंगे आप तो फिर आपकी बुनाई खुलेगी। देखिए, ये हमारी जो पहली चेन है हम इसमें डालेंगे, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार हमने डबल क्रोशिया बना दी। फिर हमने इस तरह से किया, सेम चेन में डाल के डबल क्रोशिया बुन दी। ये देखिए, अब अगली दो चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया और तीसरी में दो बार बनाएंगे। तो देखिए, पहली चेन में एक बार डबल क्रोशिया, दूसरी चेन में एक बार डबल क्रोशिया और जो ये तीसरी चेन है इसमें हम दो बार बना लेंगे, ये एक और ये दो।
इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करेंगे। फिर अगली दो चेन में एक एक बार बनाना है। देखिए एक, और फिर अगली चेन में एक बार, और फिर तीसरी जो आ गई उसमें दो बार। चलिए इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या कर। ये देखिए यहाँ पे हमने अपनी सेकेंड रो भी कंप्लीट कर ली है। अब हम क्या करेंगे, इसे ज्वाइंट कर देंगे। ये इस तरह से जोड़ देना है। जोड़ने के बाद हमने एक चेन बनाई और एक चेन बनाने के बाद देखिए सेम जगह डाला, फंदे को निकाला और सिंगल क्रोशिया बुन दी। फिर अगली चेन में डाला, फंदे को निकाला और देखिए दो फंदे हैं, दोनों से निकाल लेना है। फिर अगली चेन में डालिए, फंदे को निकालिए, दो फंदे हैं, दोनों से निकाल लीजिए। इसी तरह हम इसके पूरे राउंड पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो चलिए बनाते हुए यहाँ तक आती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ तक बुन दिया है, ये यहाँ तक। अब हम इसे यहाँ पे ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे। ये हमने जोड़ लिया। जोड़ने के बाद देखिए अब हमें ये वाला ऊन रेड वाले की ज़रूरत नहीं है, हम इसे कट कर लेते हैं। अब हम यहाँ पे येलो कलर से बुनेंगे। ये मैंने येलो कलर का ऊन ले लिया है, इसे हम लगा लेते हैं। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो एक कलर से भी बनाएं, बट दो कलर से काफ़ी अच्छा लगेगा, एकदम उभर के आएगा हमारा, क्योंकि हम ये फ्रिल बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से एक और दो, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद हमारी ये जो पहली चेन है इसमें डाला, फंदे को निकाला और डबल क्रोशिया बुन दी एक बार, और यही सेम जगह डाल के दूसरी बार। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डाला और यहाँ पे भी हमें दो बार डबल क्रोशिया बुन देनी है। ये देखिए इस तरह से। फिर अगली चेन में डालिए और दो बार डबल क्रोशिया बुन दीजिए। ऐसे करके हम यहाँ पे अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे बना लिया है पूरा। अब हम यहाँ इस तरह से ज्वाइंट करेंगे इसे, ये ऐसे करके, और एक चेन बना के थोड़ा सा लंबा करके कट कर देना है। ये हमारी ऊपर की जो चोली पोंचो आप जो भी बोलें वो रेडी हो गई है। अब हमें क्या करना है, जैसे हमने यहाँ पे चेन बना के ये दो रो बुनी है, सेम ऐसे ही दो रो बुननी है। तो चलिए बुनती हूँ। सेम इतना ही सब कुछ ऐसे ही रहेगा। जो रेड वाला हिस्सा मैंने बुना है वो हमें बुनना है, बस हम सिंगल क्रोशिया नहीं बनाएंगे रेड कलर से, सिर्फ पहली रो डबल क्रोशिया की और दूसरी रो डबल क्रोशिया की बुनेंगे। चलिए बुनती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने जैसे चोली में दो रो बुनी थी वैसे ही बुन दी है, बट यहाँ पे एक रो और हम बुनेंगे, उसके बाद फ्रिल बनाएंगे। तो देखिए हमने दो चेन बनाई है। दो चेन बनाने के बाद पहली चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया, यही सेम चेन में एक और बार डबल क्रोशिया, जैसे हमारी दूसरी रो है सेम वैसे ही बनेगा। आप देखिए दो चेन में एक एक बार और तीसरे में दो बार, पहली चेन में एक बार, दूसरी चेन में एक बार और तीसरी में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए ये इस तरह से करने के बाद हम दोनों को ज्वाइंट करके एक रो रेड कलर से सिंगल क्रोशिया की बना लेंगे, और जैसे हमने येलो कलर से यहाँ पे फ्रिल बनाया है वैसे ही येलो कलर से यहाँ पे भी फ्रिल बना देंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमारा यहाँ पे दोनों पीस जो है वो कंप्लीट हो गया है। अब चले हम कैप बना लेते हैं। इसमें से बड़ा वाला जो है वो हमारा स्कर्ट का है और छोटा वाला जो है वो हमारी चोली का है। ये देखिए इस तरह से हमने लूप बनाई। यहाँ पे एक दो तीन चार, चार चेन बनाएंगे और पहली वाली ही चेन में डाल के हम इसे ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट करने के बाद हमने यहाँ एक दो, दो चेन बनाई। इस तरह से करेंगे, होल में डाला, डबल क्रोशिया बुन दी, फिर हमने सेम जगह डाला, डबल क्रोशिया बुन दी। अभी तक हमने यहाँ दो बार बुनी है, टोटल हमें बारह बार और बुननी है, दस बार और बुननी है, हमें टोटल बारह चाहिए। तो चलिए दस और बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे बना दिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट करने के बाद देखिए एक सर्कल जैसा हो गया है। अब हमने दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद हमारा जो पहला चेन है उसमें डाला, ये देखें तीन फंदे, तीनों को एक साथ उतार देंगे। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डालना है, तीन फंदे, तीनों को एक साथ उतार दिया। इसी तरह से हम सभी चेन में एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। इसे हम हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं जब हम तीनों फंदे को एक साथ उतार लेते हैं। तो ये देखिए हमारी कैप भी कंप्लीट हो गई। एक रो मैंने half double crochet red colour से बुनी और सेम तरीके से एक रो येलो कलर से भी बुन के नॉट लगा के कट कर दिया। सब कुछ कंप्लीट है। अब चलिए पहना के दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने दो नंबर के कान्हा को पहना दी है, बट ये सेम ड्रेस आप एक नंबर को भी पहना पाएंगे। तो इसे पहना के मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है। अगर आपने स्टार्टिंग में वीडियो स्किप कर दिया है तो जाकर चेक कर सकते हैं। I hope मेरी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। अब मैं आपको मिलूंगी इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।